हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम बात करते हैं कोर के बारे में। outer core हमारा लिक्विड स्टेट में है और inner core जो है वो सॉलिड स्टेट के अंदर है। क्या इसके पीछे का लॉजिक है, इसके बारे में हम बात करेंगे। उससे पहले एक जनरल इंट्रोडक्शन फटाफट से हो जाए। अर्थ डिफरेंट लेयर से बना हुआ है। जैसे ओनियन को हम पील करते हैं तो डिफरेंट लेयर्स निकलती हैं, उसी तरीके से अर्थ डिफरेंट लेयर से बना हुआ है। सबसे ऊपर के लेयर जहाँ पे हम रहते हैं, जहाँ पे ओशंस हैं, कॉन्टिनेंट्स हैं, जहाँ पे हमारा घर है, इसको हम बोलते हैं क्रस्ट। क्रस्ट दो पार्ट में डिवाइडेड है, continental crust and oceanic crust. Continental crust is the terrestrial part जहाँ पे हम रहते हैं, ज़मीन का जो हिस्सा है, एंड ओशनिक क्रस्ट जहाँ पे हमारा ओशियंस हैं सारे। Now continental crust का डेंसिटी कंपैरेटिवली लाइटर है। आप इसे ऐसे एग्जांपल से समझिए, अगर हम अर्थ में डिफरेंट लेयर की डेंसिटीज़ को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें तो आप इसे ऐसे समझिए, आपने एक बीकर लिया, आप इसमें डिफरेंट वजन के, डिफरेंट डेंसिटी के कुछ मटेरियल जो है वो डाल रहे हो। जैसे आपने कुछ फॉर्म जो होता है उसके टुकड़े डाले, कुछ आपने बारीक सैंड डाली, कुछ आपने इसमें तेल डाला, एंड then आपने इसमें बड़े पत्थर डाले। तो जो जिसका जितना ज़्यादा डेंसिटी होगा वो बिल्कुल नीचे तह तक चला जाएगा और जो लाइटर डेंसिटी का होगा वो ऊपर तैरता रहेगा। बिल्कुल इसी तरीके से अर्थ में डिफरेंट लेयर्स हैं। एक डिफरेंशियल प्रोसेस हुआ था, उसके अंदर डिफरेंट जो मटेरियल ऑफ डिफरेंट डेंसिटी थे वो अकॉर्डिंगली अरेंज हो गए। Now crust सबसे लाइटर डेंसिटी का है, ये कॉन्टिनेंटल एंड ओशनिक क्रस्ट है। कॉन्टिनेंटल क्रस्ट का डेंसिटी सबसे कम है, ये हमको दिखाई भी देता है जब हमारा ओशन एंड कॉन्टिनेंट प्लेट का कॉलिजन होता है, जब जो हेवी डेंसर ओशनिक प्लेट होती है वो सबडक्शन में चली जाती है। इसके अलावा हमारा मेंटल है, मेंटल भी हम अपर एंड लोअर मेंटल के अंदर डिवाइड करते हैं। इसी के अंदर हमारा एक पार्ट आता है asthenosphere. Asthenosphere is the part जहाँ पे हमारी कन्वेक्शन करंट्स चलती हैं, जिनके थ्रू जो molten मैग्मा, जो molten रॉक है वो मैग्मा के फॉर्म में ऊपर आके लावा बनती है। दिस इज़ वेयर जहाँ पे हमारी जो लिथोस्फेरिक प्लेट्स हैं, जो हम बोलते हैं कि हमारी टेक्टोनिक प्लेट्स हैं, वो मूव करती है। Then we have the lower mantle part. Lower mantle part solid part होता है ये, ये इसका डेंसिटी जैसे जैसे हम अर्थ के कोर की तरफ जाते जाएंगे इसका डेंसिटी इंक्रीज होता जाएगा। बट आज हमारा पॉइंट ऑफ टॉपिक क्रस्ट या मेंटल नहीं है। Today we are going to talk about the core. Earth का जो कोर है उसको हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। इन दोनों के जो बीच का पोर्शन है या बोलिए कि जो बाउंड्री है, इस बाउंड्री को हम लेमन बाउंड्री बोलते हैं। ये लेमन बाउंड्री जो है दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि this is where the temperature and the pressure is changing exponentially. I tell you how. So earth का जो कोर है, पहले अंडरस्टैंड करते हैं कि अर्थ के कोर का बना कैसे था। जब अर्थ धीरे धीरे फॉर्म होना स्टार्ट हुई, उसके बाद में बहुत सारे it's it's it was like a consolidation, ठीक है। तो इनिशियली अर्थ का Temperature बहुत ज़्यादा था, एक्सेसिवली हायर था, लेकिन slowly slowly it started cooling down. जैसे जैसे ये कूल डाउन होता गया वैसे वैसे क्या होता गया कि एक प्लेनेटरी डिफ्रेंसिएशन का प्रोसेस होता गया। इस प्लेनेटरी डिफ्रेंसिएशन के प्रोसेस के अंदर जो मटेरियल हेवी था, जैसे कि आयरन हो गया, निकल हो गया, ये बिल्कुल तह तक, अर्थ के कोर तक जमते गए। जब हम एक स्पेयर के अंदर एक तह की बात करते हैं तो वो कोर होता है। अगर आप एक बीकर के अंदर एक तह की बात करोगे तो वो इसका सबसे नीचे वाला पोर्शन होता है, लेकिन अर्थ के अंदर तह क्या हुई, कोर, क्योंकि हर तरीके से every from every direction if you see that would be the centre point. तो कोर के अंदर, इसके सेंट्रल पोर्शन के अंदर जो हेवीएस्ट डेंसिटी के मटेरियल थे वो आके यहाँ पे जमना स्टार्ट हो गए और इसे हम निफे भी बोलते हैं। इसी के अंदर एक सिड्रोफिल्स होता है। सिड्रोफिल ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जो आयरन के अंदर डिसॉल्व हो जाते हैं। तो अर्थ के कोर के अंदर हमको प्रीशियस मेटल भी मिलते हैं, जैसे कि गोल्ड, प्लेटिनम, कोबाल्ट ऑल्सो। ये मटेरियल जनरली अर्थ का जो क्रस्ट या फिर अपर पार्ट है जहाँ पे हम रहते हैं वहाँ पे हमें नहीं मिलता है, and that is one of the reason कि इनको इतना प्रीशियस मेटल क्यों बोला जाता है। नाउ अर्थ का जो outer core and inner core है, इनके बीच का जो बाउंड्री है इसको लेहमन या बुलन डिसकंटिन्यूटी या फिर सिर्फ बुलन डिसकंटिन्यूटी या सिर्फ लेमन डिसकंटिन्यूटी भी बोला जाता है। अगर इनमें से कोई भी नाम आ जाए तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, these are the same names. Now understand कि why the outer earth is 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 in liquid formation. उससे पहले एक बहुत छोटा सा सिंपल कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करिए। हमारा जो सॉलिड, लिक्विड एंड गैशियस है, इन तीनों के अंदर जो मटेरियल है वो अपनी स्टेज चेंज करता रहता है और ये डिपेंड करता है Temperature पे और ये डिपेंड करता है Pressure पे। अगर हम लो Temperature से हाई Temperature की तरफ जाएंगे तो मटेरियल का स्टेज चेंज हो जाएगा। अगर हम लो से हाई की तरफ जाएंगे तो वो सॉलिड से लिक्विड एंड लिक्विड से गैशियस फॉर्मेशन के अंदर आ जाएगा। नाउ यू कैन आस्क कि Pressure कैसे अपना रोल प्ले करता है। Pressure का मतलब क्या हुआ कि आप किसी चीज़ को दबा रहे हो। एग्जाम्पल लीजिए, जैसे कि आपके पास एक स्पंज है, आपने इस स्पंज को दबाया, मतलब आप उस एक छोटे से स्पेस में कितना ज़्यादा से ज़्यादा मटीरियल आप कलेक्ट कर सकते हो। तो जितना ज़्यादा हाई Pressure होगा उतना ही वो मटेरियल दब के रहेगा। मतलब क्या हुआ कि उस मटेरियल के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक दूसरे से फ्री स्टेज होके घूम नहीं पाएंगे, मतलब वो एक दूसरे के बहुत पास में रहेंगे क्योंकि वो बहुत अंडर Pressure है। तो ऐसे में अगर Temperature हाई है लेकिन Pressure भी इक्वली उतना ही हाई है तो वो मटेरियल को लिक्विड स्टेज में नहीं जाने देगा, वो मटेरियल को सॉलिड स्टेज के अंदर ही रखता है। लेकिन हमारा जो outer core है इसका Temperature हालांकि बहुत हाई है लेकिन इसका Pressure इतना हाई नहीं है कि ये लिक्विड को वापस सॉलिड के अंदर कन्वर्ट कर दे। Are you getting my point? इसका Pressure इतना हाई नहीं है कि ये हाई Temperature होने के बावजूद, Pressure हाई है इसका, लेकिन इतना हाई नहीं है कि ये लिक्विड को वापस सॉलिड के अंदर कन्वर्ट कर दे। इस वजह से जो outer core है वो लिक्विड मेटल की होती है। इसकी विस्कोसिटी मतलब हुआ कि इसकी तरलता कितनी है, इसकी मतलब कम तरलता है, लो विस्कोसिटी है। इसका मतलब है कि ये इजीली डिफॉर्म एंड मेलेबल है। यहाँ पे काफ़ी वायलेंट कन्वेक्शंस चलते हैं और ये आप ऐसा समझिए कि आउटर लिक्विड कोर के अंदर सॉलिड inner core जब घूमती है तो एक ये मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करती है और वही मैग्नेटिक फील्ड है जो अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है। अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड अर्थ में सर्वाइवेबिलिटी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ना सिर्फ ये हमें beautiful light as we know as we call them auroras दिखाई देता है, बट जो सोलर फ्लेयर्स आती हैं फील्ड है उससे भी हमको प्रोटेक्ट करता है। Right, that was about the outer core. Inner core जो है इसका Temperature आप देखो, इसका Temperature is excessively high, its temperature is very much equal to what we have at the sun. तो इतने Temperature के अंदर कोई भी मेटल जो है मेल्ट हो जाएगा, it reaches to the melting point of the iron, iron के मेल्टिंग पॉइंट पे पहुंचता है। तो जैसे हम बोल रहे हैं कि outer core जो है अगर वो लिक्विड हो गया तो inner core क्यों नहीं हुआ, क्योंकि inner core is experiencing pressure of 330 to 360 giga pascal. Compare करो अर्थ का जो ऊपर एटमॉस्फेरिक Pressure जो हम बोलते हैं that is point zero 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 one giga pascal, इसका कितना टाइम्स अर्थ की कोर पे ये Pressure बन रहा है। नाउ ये जो ट्रेमेंडस Pressure है ये इस इतना ज़्यादा Pressure है कि ये आयरन को सॉलिड में वापस कन्वर्ट कर देता है। बहुत ज़्यादा Pressure होता है कि हालांकि वो Pressure, हालांकि वो Temperature मेल्टिंग पॉइंट से आगे निकल गया, लेकिन इस इंटेंस Pressure की वजह से, इस इंटेंस Pressure कैसे हुआ, पूरा रेस्ट ऑफ द प्लेनेट का वेट, एटमॉस्फेयर का वेट, सब कुछ इस पे Pressure लग रहा है, इसकी वजह से वो आयरन को मेल्ट नहीं होने देता है। नाउ outer core जो है इसके अंदर inner core जो सॉलिड है वो रोटेट करती है, लेकिन inner core का rotation rotate eastwards like this surface only, लेकिन ये थोड़ा सा फास्टर डायरेक्ट फास्टर रोटेट करता है कि हर एक 1000 ईयर के अंदर ये एक एक्स्ट्रा रोटेशन देता है। So this like this it generates a magnetic field जो अर्थ का जियो मैग्नेटिज्म भी जनरेट करता है इस तरीके से, and that is how it protect from the solar flare coming from the sun. So that was the reason that why our inner core is solid, लेकिन outer core हमारी लिक्विड है। This was it for today. Thank you so much.